जैसे ही हम इस पे किलिक करते हैं देख सकते हैं हमें यहां पर Google पे लेके जाच चुका है और यहां पर हमारा email ID जो भी है तो हमारा चैनल हैक हो जाएंगा या फिर हमारी जो information है वो लिक हो जाएंगी तो दोस्तो आप भी एक यूटूबर हो और आप अपने विडिक एप्लिकेशन में जाकर अपनी वीडियो को उप्टिमाइजेशन करना चाहते हो यानि कि आप टाइटल, टैग, डिपकिप्सन वगएरा सारी चीज़े चेंज करना चाहते हो लेकिन हम जैसे ही पब्लिश की उप्टिमाइज पर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ इस परकार का इंटर्फेस दिखाई देता है जैसे कि यहां मैं एक इसके सोट लगा चुका हूँ इसे हमें क्या करना है इसे परमिशन देना है या नहीं देना मैं वीडियो में आगे बताऊंगा तो सबसे पहले यहां पर देख सकते हैं गाईज मैंने अपना यहां पर वीडिक एप्लिकेशन ओपन कर लिया है ठीक है और आपको यहाँ पर वही अकाउंट लोग इन कर लेना है जिस अकाउंट से आपका यूटूब चैनल बना हुआ है उसके बाद आपको निटिक साइड में बहुत सारे ओप्शन दिखाई देते है उसमें आपको अप्टिमाइज का ओप्शन दिखाई देता है जैसे ही मैं इस पर किलिक करता हूँ यहाँ पर मेरे सारी वीडियोज आ जाते है ठीक है तो जैसे ही यहाँ पर मैं कोई भी वीडियो स्लेट कर लेता हूँ यूटूब लोगों कैसे बनाए ठीक है जैसे ही मैं इस पर किलिक करता हूँ इस परकार का मारे स्में इंटर्फ्रेस आजाता है अब यहां पे आप जैसे ही चेंज करती है अपना टाइटल हो गया यह ड्रीSRIPTION हो गयी यह फिर टैड पगेर वगया हो गया तो जैसे ही यहां पे मैं अपना कुछ भी खेंज करके आपको बता देता हूँ देख सकते हैं यहां पर tag पे दाल देतो हो local design tips जैसे ही मैं इस पर click करता हूँ देख सकते हैं हमें निटी की side में एक option दिखा रहा है ठीके है यहां बतारे publish chain to your video अब मैं जैसे ही मैं इस पर click करता हूँ देख सकते हैं एक नय option आमें दिखा देता है पहले तो ऐसा कुछ इस पे नहीं आता था लेकिन अभी हम जैसे ही इसको publish करने जाते है तो हमें एक option दिखाता है देख सकते हैं यहाँ पर हमें क्या बता रहा है इसको आपको पढ़ लेना है Guys हमें यहाँ पर बता रहा है authorize with YouTube पर ठीक है जैसे ही हम इस पे क्लिक करते हैं देख सकते हैं हमें यहाँ पर Google पर लेके जा चुका है और यहाँ पर हमारा email ID जो भी है यहाँ पर शो रहा है यहाँ आपको वह email ID सेलेट करना है जिस email ID से आपका YouTube चैनल बना हुआ है तो चलिए यहाँ पर मैं अपना email ID सेलेट कर लेता हूँ जिस email ID से मेरा YouTube चैनल बना हुआ है जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ देख सकते हैं next इस पर हमें लेके चला जाता है अब यहाँ पर आपको guys करना क्या है आपको यह पढ़ लेना है ठीक है आप पढ़ना चाहते हो तो आप यहाँ पर पढ़ सकते हो उसके बाद आपको यहाँ पर scroll कर लेना है यहाँ पर मैं scroll कर लेता हूँ जैसे ही हम scroll करते है निटीक साट में आपको यहाँ पे एक option दिखाता है cancel और दुसरा option दिखाता है अबको allow कर ठीक है तो आपको यहाँ पे allow के option पे click कर देना है जैसे ही हम allow के option पे click करते हैं देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस परकर कैंटर्फेस आज चुका है और यहाँ पे हमें open के option पे click कर देना है जैसे हैं यहाँ पे मैं open के option पे click करता हूँ और अब यहाँ पे हम बड़ी असानी तरीकी से publish chain to your videos कर सकते हैं मतलब हमारा जो भी videos हम यहाँ पे edit करते हैं जैसे कि यहाँ पे हमारा title, description, tag बगर हम जो edit करते हैं तो अब यहाँ पे हम बड़ी असानी तरीकी से इसको publish यहाँ से कर सकते हैं और दोस्तों मैं आपको इसको publish करके भी दिखाऊंगा लेकिन इसको publish करने से पहले एक आपको बात बताना चाहूंगा दोस्तों काफी सारे लोग सोचते हैं कि हम इस चीज़ को कभी allow करेंगे तो हमारे channel hack हो जाएंगा या फिर हमारी जो information है वो leak हो जाएंगी तो दोस्तों ऐसा कुछ नहीं होता आपका भी गलत जगा ऐसी चीज़े करते हो तो यह ऐसी चीज़े हो सकती है लेकिन दोस्तों जो video application है यह YouTube certified है ठीक है तो चलिए मैं इसको आपको यह पर फटाफट से publish करके दिखा देता हूँ जैसे ही मैं publish के option पर किलिक करता हूँ आप उपर की side में देख सकते है video has been changed ठीक है यहाँ पर हमारा जो भी हमने edit किया था हो यहाँ पर change हो चुका है ठीक है आईए होब दोस्तों इस video के जरी से आपको helpful जानकरी मिली होंगी आपको video अच्छे लगते हैं तो आप video के लाइक करें तो चैनल को subscribe और all notification को दबाना ना भूले तो चलिए मिलते हैं next video में